स्माइल हन्या की मौत की गुत्थी सुलजने का नाम ही ने ले रही आखे स्माइल हन्या मारा कैसे गया सवाल सभी तरफ यही है एरान इस पर चुपे साधे हुआ है जांच की बात कह रहा है इसराइल जो है वो किसी तरह से कुछ कहने को तयार नहीं है उसने अभी तक इस हात्या की बात को स्विकार नहीं किया गया, कि किसी तरह का हमला उनकी तरफ से किया गया, या उनका इसमें हाथ है, वो भी चुपी साधे हुआ है, किस तरह से आगे बढ़े का बात्चित करने के लिए मेरे साथ मेरे सयोगी मयंक जुडगाएं है, मयंक जि बड़े defense के जो retired officers थे, उनके quarter थे, यानि कि बहुत safe जगा थे, ऐसे में हत्या के कुथी सुलज नहीं रही है, आखिर क्या थेोरी सामने आ रही है शुरुवाती तोर पर अनिया के, आपने बिल्कुल ठीक हा, इसको लेके कई बड़ी सारी थेोरी जारी हैं, जिसमें कई तो बहुत ही उल्जी होई हैं, जिसमें मैं आपको अभी एक लेटेस्ट बताना चाहूँगा, नियॉयॉक टाइम्स ने ख़ब इसमाइल हनिया रुके हुए थे, वहां पर पहले से ही मुसाद के एजेंस ने एक्स्प्लोजिफ पहले से अंदर पहुचा दिया था, उन्हें पता था कि अगर राश्पती एरान के राश्पती के शपत गरंड में शामिल होने आते हैं, तो क्या एरान की नजदीकी और हनि इसमाइल हनिया थे, इसके पहले भी दो-तीन बार तेरान जा चुके हैं, और वो जब भी रुके तो वो इसी गेस्ट हाउस में रुके, ऐसा सोर्सेस के हवाले से पता चला है, तो मुसाद जो है वो पहले से ये जान रहा था कि अगर वो राश्पती के शपत गरंड में शा गड़ारी की ये बड़ा सवाल है तेहरान के गैस्ट हाउस में अगर आपको एक्स्पोजिव प्लांट करते हैं तो इसमें निष्चित रूप से या तो इरान के मिलिटरी या एडमिस्टेशन में अंदर से को इसमें शामिल था तो ये अपिर क्या जिसे हम कहा जाए रहा ह अगर जोगारी की तो इरान के निष्चित रूप सिस्टम इसमें लेकि ही शवाशन से एक यहां आप किसी भी मिजायल से हमला हो अगर ए उहां के फुराझ पर आई अपा होगा जो इरान के लिए जो टॉरारी को एला कर्दार्ण के निष्चित वहां पर जैशन के ठीशन क प्रत्या हो गई है, चारो तरफ हाकार बचा हुआ है, युद जिसी सिती बन गई है, लेकिन एरान फिर भी चुप है. बिलकुल, बिलकुल, और सिर्फ एरान ही नहीं, अब तो हमास भी एक कह रहा है कि वह इंतजार कर रहा है इस बात का कि इरान की तरफ से इस पूरे मामले की जाह चोरी और क्या रिपोर्ट सामने आती है. अब इसमें जहां तक हमले की बात है, तो इसमें दो-तिन थेओरी है कि पहले हमने चर्चा की थी कि आ रहा है कि वह इन्हें F-35 जो फाइटर प्लेइन है अमेरिका का, उसकी किसी मिजाइल के थूरू इनको मारा गया, या फिर कोई ड्रोन से गाइड़ेड मिजाइल थी उस अब भी यही बना हुआ है कि ऐसे सिक्योरिटी जोन में और खास दोर पर हनिया, जस तरह से अपने आस पास पूरी सिक्योरिटी लेकर चलता था, वो इरान का गैस था, इतनी बड़ी चू कैसे हो गई, लेकिन सबसे बड़ा सवाल मयंक यही है कि चुकि अब यह मौत की खून का बदला खून से लिया जाएगा, मज़ित के उपर लाल कलर का खंड़ा भी लगा दिया गया है, यानि कहीं न कहीं इरान की तरह से संदेश दे दिया गया है, इसको आप हलके में नहीं ले, इरान पूरी तरह से हमास के साथ है आप देखें अगर पिछले तीन दिनों में तीन बड़े दुश्मनों को इस्राइल ने खतम कर दिया है इस्माइल हनिया के पर अटैक हुआ उनकी मौत हो गई उसके बाद मुहम्मद दाइफ जो की हमास के मिलिटरी चीफ थे कहा गया कि कल उनकी हत्या की गई है उनकी उपर अब एक याया सिन्वर एक तीसरे नेता है हमास के जो पिछले साल जब अक्टूबर में इसराइल पर हमला हुआ उसमें जो तीन बड़े लोग शामिल थे उसमें जब तीसरे नेता एक बचे हुए है उनका नाम है याया सिन्वर तो अब यह ऐसा कहा जा रहा है कि हो सकता इ हमास के बड़े नेता है और इनका यह सबसे जादा पॉपुलर तब हुए थे जब एक बड़े में एक बार मुसाद की तरफ से जौर्डन पे थे इन पर हमला किया गया था और इनके जहरीला इंजेक्शन लगा कर मारने की कोशिश की गए थी उस समय हा लेकिन वह बच गए हमास और हिजबुल्ला यह सब मिलके हो सकता है कि अगर जिस तरह से ख़बर भी आई है कि जो हिजबुल्ला है उसने काफी जादा रॉकेट दागे है शायद इसराइल पर कहना है बहुत जादा नुकसान नहीं हुआ लेकिन पूरी तरह से अटाकिंग मोड पे है इसराइल प्रिफार किये गए तो अब यह पूरा जो मामला है यह बड़ा रूप लेता जा रहा है अब बस देखने की बात यह है कि क्या यह किसी जंग की तरफ जाता है या इसका कोई और सॉलुशन निकल के आता है तो अभी मामला जो है मिड़ल इस्ट में और काफी जादा टेंस् अमेरिका का रुख भी स्पेस पर्ष्ट कर लेना चाहेंगे क्योंकि देखिए वहां पर राश्पती चुनाओ होनी है और रिपब्लिकन और डेमोकरिटिक पार्टी दोनों अपने तरिके से इसको किस तरह से देखती है अलाकि अगर कमला हैरस की बात की जाए जो राश्प लगने रहा है तो आप अमेरिका की पॉलिटिक्स पर भी इसका कितना असर और अमेरिका पर भी कितना दबाव आप देखते है इस इंसिडेंट के हलिया के मौत के बार बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कहरेगी चाहे जो बाइडन रहे हो या फिर कमला हैरिस हो इनका उतना हा जादा एग्रेसिव रहे हैं हमेशा फिलिस्तीन के खिलाफ हमास के खिलाफ इसबुला के खिलाफ तो अब यह बड़ा देखने की बात है कि अमेरिका की चुनाव का क्या नतीजा सामने आता है उससे बहुत कुछ इस पूरे मिडलिस्ट का जो फेट है वो उसका मविष्च जो है वो दिसाइड होने जा रहा है चलिए तो हानिया की मौत की गुत्थी जो है अभी सुलजना बाकी है और इस गुत्थी पर हमारी भी नजर रहेगी और मध्यपूर्व में जिस तरह के हालात बन रहे हैं उस पर भी लगातार हम नजर बनाए हुआ है हमारे साथ लगात आठ चुड़े रहे